नमस्कार आपका स्वागत राजनावा टीवे मैं भूनम आपके स्वागत केन सरकार ने सीबी आई को बिहार के पुर्व रेल मंत्री लालू परसात यादाव के खिलाफ मुकत्मा चलाने की मंजुरी दे दी है सीबी आई ने जानकरी राउज एवन्य कोर्ट को दी है इससे पहले 18 सितंबर को राउज एवन्य कोर्ट ने जमीन मनी लॉंजरिंग मामले में बिहार के पुर्व सीएम लालू परसात यादाव तेजस्वी यादाव और अन आरपियों को समन जादी किया था पहली बार कोर्ट ने इस मामले में लालू के बड़े बेटे तेजप्रताप अकलेश परसी और उनकी पत्नी किरन देवी को भी समन भेजा है कोट ने ये भी कहा कि तेजप्रताप्यादाव की समलिप्ता इसे इनकार नहीं किया जा सकता वह एके इंपोसिस लिमिटेट के निदेशक भी है इडी ने छे अगस को ग्यारा आरोप्यों के खिलाफ पूरक आरोपत्र दायर किया था इनमें से चारकी मौत हो चुकी है इसमें ललन चौधरी, हजारी राय, दर्मेंद कुमार, अखिले शवर सिंग, रविंदर कुमार, स्वर्गे लाल, बाबु राय, सोर्मत्या देवी, स्वर्गे किश्ण, देव राय और संजे राय शामिल है ललन चौधरी की पत्नी ने पत्ति की मौत्यू से जुड़ी पोस्मार्टम रिपोर्ट भी कोर्ट में प्रस्तूत की है कोर्ट ने मौत्यू प्रमान पर दाखिल करने का आदेश दिया था इस मामले में अब 7 अक्टूबर को अगली सुनवाई होगी सभी को कोर्ट में पेश होना होगा जिस किरन देवी को कोर्ट ने समझ जारी किया है वो पत्ना की रहने वाली है किरन डेवी ने नवंबर 2007 में सिर्फ 3,70,000 रुपए में अपनी 80,905 वर फीट जमीन लालुयादव की बेटी मिशा भागती को बेश दी थी इसके बाद 2008 में स्टैंपल रेलवे मुंबई में किरन डेवी के बेट अभिशेक कुमार को नौकरी मिल गई लैनफोर जब मामले में राज़त प्रमुक लालुयादव के करीबी सयोगी और अमित कातालिले को दिल्ली का हाई कोट ने निया में जमानत दे दी है न्याय मूर्ती नीना बंजलकर्शना की पीट ने कहा कि आरोपी लगाता जाच में शामिल हो रहा है और किसी भी स्थर पर कुष्टाच के लिए जारी समन्द से बचने की कोशिश नहीं की है तत्यों को देखते हुए आरोपियों के भागने की आशंका नहीं है आरोपी दस नमंबर दोजात तेवी से नियाई खिरासत में है और मामले में ट्रायल को पूरा होने में लंबा समय लग सकता है इसे में आरोपियों को जेल में रखने से कोई उद्देश चहल नहीं होगा इसी के साथ परने नहीं राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद झाल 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 झाल